Hello everyone, तम्हें अर्लाइस चनल बीबी रही मिंग्लाइस में फेरी बनी स्वागाच्छा आजा फेरी बनी महिले द्वेर अटतर को कुषिन लिर आई रहा है कर चुछ तपेंको बीबी एस वास्टेर बिजने स्टाइस का इसुटर अंडर को लागी स्वाच कुछ तय़म्हाच के लिर अबर बिजने स्टरौन बर ऍ४ल्णी तुछ छ्टिभस नी कुछ उक्ष्छ घूशन्टों मेर नियूच्टन ब家 रहा है रहा है कर चूसे मेड़ द्व लिप्डदेश का लिद्टन गोचा था अंस्टिएंटार को will try to calculate the cost of living index if the average of labor wage was 12,000 in 2020 what should be the average wage per worker in the month in 2021 so that the standard living of the workers doesn't fall in the year 2020 लेवल बनने रहा बने को चो अब यहां के गानी होता हो बनता है री ता पाइको cost of living index निकालना चा है ना सो इसमस्प्री आम ले चाहिए के गानों पड़ चा बनता है री formula चाहिए P1 Q0 अपन समेशन P0 Q0 into 100 अब समेला था चा 2020 को प्राइस ला आम ले P0 बनेंचा quantity like Q0 बनेंचा 2021 को प्राइस लाए P1 रर 2021 को quantity like Q1 ले दिनूट करेंचा अब आम ले यहां P0 Q1 रर P0 Q0 निकालेंचा यह अनुस So calculation of cost of living index मा अगे नहीं होनी सेके यह लाए P0 Q0 P1 Q1 So simply आम है अब P1 Q0 रर P0 Q0 निकालना परेंचा So P0 Q0 को पहिदा कुरा अगरम So 1000 x 10,000 15,000 x 15,000 x 25,000 x 25,000 x 25,000 x 25,000 x 25,000 x 25,000 So 40 x 25,000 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 x 25, According to the aggregative expenditure method, cost of living index, summation P1 Q0 upon summation P0 Q0 into 100 So, summation P1 Q0 by 385, summation P0 Q0 by 385 into 100 गर्द हैरी 110 आयो अब हमने क्यों बुद्न पर्षा बन्द हैरी पईदा को जुन cost of living index हो जो त्यो चाहिए जाहिए 100 उन्चा मने रामी बुद्न पर्षा अब हमने 100 संग कंपैर करने बने कती ले बड़े तई हो एले 110 आयो अब हमने 10 ले बड़े बन्द पर्यों So, cost of living index of the labour class has been increased by 10% कि नहीं अमने यो पंदा पहला को लाई अमने के माने के 100% माने का साहू To maintain the same living standard by the labour class family His salary also has been increased by 10% in 2021 So, यहां के देखोचा हमने 2020 माने जुन salary थियो तो 12,000 थियो बनेरा बन्याचा अब सेम living of standard को लागी 2021 माने काती salary होनो पर्षा बनेरा स्वतेखोचा So, obviously 10% यहां चाहिए हमने salary बढ़नो पर्षा कि देखोचा हमने के देखोचा हमने 10% बढ़नो Now, the labour average wage per month in 2021 बढ़नो So, the required labour average wage per month in 2021 So, that the standard of living of the worker does not fall of the year 2020 level is equal to 12,000 plus 10% of 12,000 So, 10% of 12,000 when you go 1200 12,000 बारा से जोड़ता हरी हाए 13,000 तुषे So, यहारी चाहिए हमने Q14 निकार काचाहू अन्दिर स्वाए यह वीडियो यह नबढ़ तर्क लाइक देखोचा हमने देखोचा हमने देखोचा हमने